हरे कृष्णा, आप देख रहे हैं True Media का ज्योतिष विज्ञान। घर में सुख समृद्धि के लिए वास्तु के उपायों को सबसे कारगर माना जाता है। यह उपाय न केवल परिवार में खुशहाली का कारण बनते हैं, बल्कि धन ऐश्वर्य की प्राप्ति में भी मददगार साबित होते हैं। वास्तुशास्त्र में बताया गया है कि घर की दीवारों पर तस्वीर लगाने से भी जीवन पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। साथ ही इसमें कुछ ऐसी तस्वीरों के विषय में बताया गया है जिन्हें दीवार पर लगाने से परिवार में कलह की स्थिति पैदा हो सकती है। आइए जानते हैं कि किस तरह की तस्वीरें हमें लगानी चाहिए। वास्तुशास्त्र में बताया गया है कि व्यक्ति को घर पर ऐसी तस्वीर लगाने से बचना चाहिए जिसमें युद्ध या हिंसा का चित्रण किया गया हो। इसलिए महाभारत की चित्र को अशुभ माना जाता है। ऐसा चित्र लगाने से घर में नकारात्मकता का वास होता है और घर में कलह की स्थिति उत्पन्न होती है। इसके साथ ही यह भी बताया गया है कि घर में डूबती हुई चीज़ों को दिखाने से चित्र को नहीं लगाना चाहिए। उदाहरण के रूप में डूबती हुई नाव या जहाज़ को, डूबते हुए जहाज़ का चित्र भी घर में नहीं लगाना चाहिए। इससे घर में उदासी का माहौल पैदा हो सकता है और परिवार के सदस्यों में मनमुटाव की स्थिति पैदा होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। वास्तुशास्त्र में यह भी बताया गया है कि व्यक्ति को घर में झरने की तस्वीरें नहीं लगानी चाहिए। ऐसा करने से आर्थिक तंगी की स्थिति पैदा हो सकती है। साथ ही पानी की तरह पैसा भी बिना किसी कारण से खर्च हो सकता है, इसलिए ऐसा करने से बचना चाहिए। इसके साथ ही कई ज्योतिष विद्वान घर पर ताजमहल की तस्वीर को लगाने से भी मना करते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ताजमहल एक मकबरा है और घर पर ऐसी तस्वीरें लगाना अशुभ माना जाता है। इसकी जगह आप किसी मंदिर या देवस्थान की तस्वीर लगा सकते हैं। दोस्तों, आप देख रहे हैं True Media का ज्योतिष विज्ञान और ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें आपके कमेंट्स का इंतजार है। और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप True Media के ज्योतिष विज्ञान को लाइक करें, Share करें और सब्सक्राइब करें। हरे कृष्णा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।